उस ज़मीन पे अपना घर कैसे बनाएँ जहाँ पे तीनों साइड से घर पहले से बना हुआ हो। और ये जो आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, जो कि मैं ऑन साइट आपको दिखाऊंगा कि कैसे जो बनाया गया है घर। तीनों साइड से आपका बिल्डिंग बना हुआ है और बीच में आपका प्लॉट है और वहाँ पे आपको घर बनाना है। और सबसे मज़ेदार की बात इसमें यह है, जो तीनों साइड से जो लोग अपना घर बनाए हैं वो अपना ज़मीन से एक इंच भी जगह नहीं छोड़ रहे हैं। अब इस सिचुएशन में क्या करें, तो इस तरह के आदमी को मैंने नाम दिया है जिद्दी ऑनर, मतलब लैंड ऑनर। मतलब ऐसे जिद्दी आदमी है कि जितना उसका ज़मीन है वहाँ से बना लिया, और यहाँ तक कि वो लोग अपना खिड़की भी दे दिए, विंडो वेंटिलेशन भी दे दिए उसको सटा करके। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि इन केस अगर जिसका उस जगह पे उस बीच में ज़मीन है, अगर वो बनाएगा घर तो उसका सारा खिड़की वेंटिलेशन सारा बंद हो जाएगा। अगर वो भी डेढ़ फीट या एक फीट छोड़ते और बीच वाला भी एक या डेढ़ फीट छोड़ता, कम से कम बीच में तो दो से तीन फीट जगह बचता, जिससे क्या होता है कि चारों, जैसे बीच में एक हो गया और तीनों साइड से तीन एक चार, चारों आदमी के लिए एक अच्छा वेंटिलेशन बन पाता, रोशनी बन पाता, अच्छा हवा आ सकता। अभी क्या होगा कि अगर बीच वाला आदमी अपना घर बना दिया तो फिर तीनों का वेंटिलेशन सिस्टम बंद। तो अब हम चलते हैं, और तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये है एक चैलेंजिंग फैक्टर, मतलब घर बनाने अगर शुरू कर रहे हैं ये सब एक चैलेंजिंग है। तो अब आप इसमें क्या सोचेंगे, अब क्या करें भाई, अगर हम भी दीवार के सटा करके बना देंगे तो अपना भी वेंटिलेशन चला जाएगा। तो इसमें एक पॉइंट आता है जहाँ पे आप अगर चाहें तो उस दीवार के सटे हुए भी घर बना सकते हैं अपना, या नहीं तो आप थोड़ा सा एक या डेढ़ से दो फीट, मिनिमम डेढ़ फीट, डेढ़ से दो फीट आप जगह छोड़ के बना सकते हैं। लेकिन उसमें प्रॉब्लम यही होगा कि आपका ज़मीन कम हो गया, आपका जगह कम हो गया, हर एक रूम का साइज़ कम हो जाएगा। तो इस सिचुएशन में क्या करना है, तो अगर पहला हम सिचुएशन वन देता हूँ, अगर आपको चारों साइड से पूरा सटा करके दीवार उठाना है, घर बनाना है, तो आपको साफ्ट बनाना पड़ेगा, जिसको हम लोग डक्ट भी बोलते हैं। साफ्ट बना दीजिए, उसमें पूरा वो जो होगा ओपन टू स्काई रहेगा, वो पूरा ऊपर तक ओपन रहेगा, ठीक है। तो वो भी हम दिखाएंगे, और या नहीं तो आप डेढ़ डेढ़ फीट किसी साइड से छोड़ दीजिए, ठीक है। तो अब चलते हैं डायरेक्ट साइट और देखते हैं कि भाई ये कैसे संभव है, कैसे हो सकता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे दोनों साइड और पीछे में भी है, पूरा सटा करके जो है घर बना हुआ है। और ये जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो रहा है, अब कैसे करेगा भाई इसमें? तो इसमें देखिए, यहाँ पे आप जो है इस साइड से विंडो दे नहीं सकते हैं, पूरा सटा हुआ है। और इसका जस्ट अपोजिट मैं आपको दूसरा साइड भी दिखाऊँगा जहाँ पे इस तरह का है। अब इधर विंडो दे नहीं सकते, ये पूरा पार्किंग एरिया था आपका, ये स्टेयरकेस है। और इसका उस साइड भी देखिए आपका घर बना हुआ है और वहाँ भी आपका कॉलम जो पूरा सटा हुआ, क्योंकि उसने नहीं छोड़ा तो आपने भी नहीं छोड़ा, इस तरह कंपटीशन होता है। तब इस सिचुएशन में हम लोग क्या कर सकते हैं कि अगर हमको भी तो डक्ट एयर चाहिए, तो इसमें आप जैसे यहाँ देख रहे हैं डक्ट एक साफ्ट साफ्ट है दिया हुआ है, इसको हम पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा। और एक चीज़ और आप कर सकते हैं, बैक साइड पीछे के साइड में आप डेढ़ से दो फीट जगह छोड़ सकते हैं। देखिए उन्होंने उस वो घर वाला तो अपना ज़मीन पे बना लिया, लेकिन आप जो है डेढ़ से दो फीट बना करके बनाइए, जिससे क्या है कि आपका पूरा प्योर वेंटिलेशन बना रहेगा, रोशनी भी आएगा, इसमें कोई भी तरह का परेशानी नहीं होगा, उमस टाइप का घर में नहीं लगेगा। तो ये ये रूम हो गया। और इधर डक्ट है जो मैं छत पे चलूँगा तब उस तरह से आपको क्लियर कर दूंगा। और ये हो गया आपका, ये रूम हो गया और ये हो गया आपका किचन। और इस साइड भी आपको किचन में तो वेंटिलेशन की दरकार ज़रूरत तो पड़ेगी ही, तो इस चीज़ के लिए आपको जो है यहाँ भी जो है डेढ़ दो से डेढ़ से दो फीट के आसपास आप जगह छोड़ सकते हैं। क्लियर है ये? जिससे क्या है कि आपका किचन में कोई भी तरह का किचन में वेंटिलेशन रहे, कोई भी तरह का ह्यूमिडिटी ना रहे। एक ये हो गया। और इससे बेनिफिट क्या होगा, इस हॉल के लिए भी जो आपको जो है बेनिफिट रहेगा। और वहाँ जैसे आप देख रहे हैं डक्ट, यहाँ पे टॉयलेट है, इसमें जो है इसको करके आपका जा सकता है। और ये ये वाला एरिया और इस डक्ट में घुसने के लिए आपका ये हो गया, डोर हो गया, यहाँ बनेगा। और तो देखिए साफ्ट चाहे डक्ट एक ही चीज़ हुआ, इस दोनों में से कोई एक चीज़ आप बना सकते हैं। क्योंकि अगर आप कोई भी घर बनाते हैं तो उसमें बहुत ज़रूरी होता है विंडो सिस्टम। विंडो हो ही, विंडो नहीं रहने पे थोड़ा सा उमस टाइप का लगेगा, रोशनी भी नहीं आएगा। और अब हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए ये हो गया दूसरा अपोजिट साइड वाला घर का। इन्होंने ऊपर में अपना वेंटिलेशन भी छोड़ दिया, विंडो भी छोड़ दिया था, उसको बंद कर दिया गया। इस तरह कंपटीशन होते रहता है। तो ये हो गया कि इसको बोलते हैं, जैसे मैं बताया कि इसको बोलते हैं जिद्दी ऑनर, लैंड ऑनर, जो अपने तो बना लिया लेकिन बाद में सोचा नहीं कि अगर ये वाला ये आदमी अपना घर बनाएगा तो कैसे मेरा होगा। तो ये चीज़ का प्रॉब्लम है, तो लोग फ्यूचर सोच नहीं पाते। ये हो गया सेकंड फ्लोर, जिसमें जो आपको दिखा रहे हैं।
तो एक ये चीज़ है। तो यहाँ पे जो मैं आपको दिखाया था, जैसे उधर वाला घर का देखिए पूरा एकदम पूरा सटा करके, यहाँ पे आपको दो सिचुएशन है, यानी तो आप वाल जो है आप पाँच इंची का बनाइए या ना तो दस इंची का ही बना सकते हैं, इस पर डिपेंड करता है आप पे। पाँच, पाँच इंची बनना, क्योंकि ज़्यादातर लोग सोचता है कि यहाँ तो ज़रूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, पाँच ही इंची बनाता है। और ये रहा आपका डक्ट जी, आपका पूरा ओपन ऊपर ओपन रहेगा और यहाँ से आप जो है बाथरूम का पाइप भी ले जा सकते हैं। क्लियर है ये। और ये था आपका ये। और उधर वाला देखिए, उधर वाला भी जो पूरा सटा है उसका देखिए विंडो है, उधर वाला विंडो है। अगर ये आदमी चाहता तो अपना पूरा जो है सटा करके बनाता तो उधर का विंडो पूरा ढक जाता, ख़त्म हो जाता उसका। लेकिन इन्होंने थोड़ा स्पेस लेते हुए, जगह लेते हुए डेढ़ से दो फीट जो है स्पेस छोड़ दिया है, जिससे क्या है कि उसको भी रोशनी मिल गया और इधर वाला का भी रोशनी मिल गया। और ये जो हॉल जो बनेगा, हॉल में भी आपका रोशनी मिल जाएगा। नहीं तो अगर ये चाहता तो पूरा दीवार सटा के बनाता, जिससे क्या है कि इसका पूरा विंडो बंद हो जाता। तो ऐसे तरह के होते हैं। अगर ये आदमी चाहता, जो बगल वाला जो घर वाला है ये चाहता तो ये भी जो है डेढ़ फीट छोड़ सकता था अपना प्लॉट एरिया में से डेढ़ फीट छोड़ सकता था, लेकिन उसने नहीं छोड़ा। क्लियर है ये? तो अगर अब आप भी बना रहे हैं घर, तो अगर इस तरह का सिचुएशन आपके सामने आता है तो आप, मैंने आपको दो ऑप्शन बता दिया ना, तो डक्ट बना दीजिए। जैसे यहाँ पर मैंने छोटा डक्ट बनाया है, अगर आपका बड़ा एरिया है तो आप जो है बड़ा डक्ट भी बना सकते हैं और इस वक्त आपका पाइपलाइन सिस्टम जाएगा। और याद रहे, इसका भी मैं आने वाला समय में जो है एक वीडियो बनाऊंगा इसका प्लॉट एरिया का, जैसे कहाँ पर क्या रूम है, कैसे देना है, क्या पूजा रूम देना है, क्या है, कहाँ किचन देना है, कहाँ बाथरूम देना है, ये सब का वीडियो बहुत जल्द आने वाला है। यहाँ जो मेरा आज जो वीडियो बनाने का मेन पर्पस था, जिसमें मैं आज बता रहा हूँ कि भाई ये कैसे संभव है, कैसे संभव है कि तीनों साइड से रूम होते हुए कैसे घर बनाना और घर जो है पूरा हवादार, रोशनीदार हो और वेंटिलेशन के साथ हो, इस तरह की चीज़ को लेकर के। अब जैसे देखिए हम आगे चलते हैं, यहाँ पे उधर वाला जो मैं दिखाया था आपका, वहाँ भी सेम ऐसा पूरा एकदम सटा हुआ, एक इंच भी जगह नहीं है। क्लियर है? सेम उस साइड भी वैसे ही। तो इस सिचुएशन में आपको दो ही ऑप्शन था, डक्ट के द्वारा या ना तो आप जगह छोड़ दीजिए। किसी, देखिए तीनों साइड छोड़ना ज़रूरत ज़रूरत नहीं है, पीछे साइड छोड़ देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि पीछे साइड वेंटिलेशन भी बना रहेगा आपका, रोशनी भी आएगा, इस तरह का चीज़ है। और पीछे गेट भी अगर आप चाहते हैं दे सकते हैं, पीछे सफाई उफाई करने के लिए इस चीज़ को लेकर के। तो ये था आपका कैसे बनाया जाए। अगर आप, आप भी चाहते हैं कि इस तरह चीज़ को लेकर हम घर बनाएं और आप भी इस उघेरबुन में फंस गए कि भाई अब तीनों साइड तो हम विंडो दे नहीं सकते, तो कैसे करेंगे आप, तो इसके लिए सबसे आसान उपाय बताता हूँ। अगर इस तरह का सिचुएशन आए तो आप जब घर का प्लान बनाएंगे, नक्शा बनाएंगे, तो हमेशा कोशिश कीजिए किसी इंजीनियर चाहे आर्किटेक्ट से संपर्क में रहकर उसको बनाया जाए। आप उनको बोल दीजिए कि सर मेरा जो तीनों साइड घर पहले से बना हुआ है दूसरे का, उसके बीच में मुझे बनाना। तो वो क्या करेगा, बिल्डिंग में साफ्ट चाहे डक्ट दे करके आपका प्रोविज़न निकाल देगा। नहीं तो आप किसी कॉन्ट्रैक्टर चाहे मिस्त्री के भरोसा घर बनाइएगा, वो तो पूरा घर को अंधेरा बना देगा, उसको कोई मतलब नहीं। तो ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो अगर आप घर बनाने की सोच रहे हैं, इस तरह का समस्या आपके पास है, तो देर मत कीजिए, किसी इंजीनियर चाहे आर्किटेक्ट से ड्राइंग बनवा लीजिए और इस पर काम करना शुरू कर दीजिए। और इसमें एक और चीज़ प्रॉब्लम क्या आता है कि फाउंडेशन के समय में, क्योंकि बगल वाला घर आपको फाउंडेशन करने देगा ही नहीं, तो इस सिचुएशन में क्या कीजिएगा, तो नॉर्मली अगर एक वन एक वन फ्लोर चाहे दो फ्लोर तक का घर है तो इसमें उतना फाउंडेशन डेप्थ जाता है नहीं, इसलिए उतना सोचना नहीं है। तो आप एक एक करके एक फाउंडेशन बनाना है, उसको क्लियर करके उसको बंद करके फिर आगे करना, जिससे क्या है कि बगल वाला घर का भी घर का भी जो है जब बिल्डिंग सेफ रहे। एक ही साथ पूरा फाउंडेशन नहीं कर देना, एक एक करके चलेंगे, उसका भी घर सेफ रहेगा और आपका पूरा फाउंडेशन भी रेडी हो जाएगा। देखिए ये ऑप्शन है, यानी तो दूसरा क्या है, पाइल कर सकते हैं, पाइल फाउंडेशन करके आप इसमें आगे बढ़ सकते हैं। तो ये सब एक चैलेंजिंग फैक्टर है जो कि आप घर जब घर बनाएंगे तो उस समय आपको क्लियर होगा, समझ में आएगा। बहुत जगह ये भी लड़ाई झगड़ा कर लेता है लोग कि भाई कि अगर आप यहाँ बनाएंगे तो मेरा विंडो बंद हो जाएगा, तो उसमें भी बहुत सारा चीज़ इशू होता है। तो सारा चीज़ क्लियर करके तब घर बनाने का स्टेप शुरू कीजिए। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक तो कर ही दिए होंगे, और ख़ास करके हमारे चैनलवा को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो उसके बगल में एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट क्या है कि जब जब Civil Engineering Deepak Kumar कोई नया वीडियो अपलोड करेगा तो सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में शो करेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।